ओम गरिंग गरिंग श्रीक लक्ष्मी बासु देवाई नमहाई हर ताले का तीज कब है आप भी जांगले तारिक पूजन टाइमिंग महत्व वो प्रत्विधी इस वर्ष हर ताले का तीज पर कई अध्भुद संयोग बन रहे हैं रवी और इंद्र योग में इस वर्ष तीज की पूजा होगी जबकि साथी चित्रा और स्वाती नक्षत का भी निर्मान हो रहा है हर ताले का तीज इस बार 6 सितंबर को है इस दिन शिप जी ने पारवती को पत्नी के रूप में सुईकार किया था इसलिए यह ब्रत सुहागिनों के लिए बेहत महत पूर्ण है हर ताले का तीज का ब्रत शंकर पारवती को समर्पित है कहते हैं पती की लंबी आयू तरक्की और परिवार की खुशाली के लिए यह ब्रत बहत महत पूर्ण है हड़ ताली का तीज ब्रत कठीन ब्रतों में से एक माना गया है इस दिन सुहागी ने निर्जला वो निराहार ब्रत रखकर पती की लंबी आयू की काम ना करती है इस ब्रत को खुवारी कर्ण्याई भी रख सकती है मान्यता है कि भगवान शिव और माता पार्वती की क्रपा से खुवारी कर्ण्याई को सुयोग के बर्की प्राप्ती होती है खुवारी लड़क्या भी अच्छे बर्की प्राप्ती के लिए इस दिन ब्रत रख सकती है प्रातकाल हरी ताली का पूजा मुहुत 6 बजकर 2 मिनट सुबह से 8 बजकर 33 मिनट सुबह तक अवधी 2 घंटे 31 मिनट तिर्टिया तिथी प्रारंभ सितंबर 5 दोहज्यार जोविस को 12 बजकर 21 मिनट दिन में तिर्तिया तीथी समाप्त सितंबर छे दोहचार चौविस को तीन बच कर एक मिनट दिन में हर ताली का तीज पूजा भी धी हरी ताली का तीज में स्रे गनेश भगवान शिब और माता पार्वती की पूजा की जाती है सबसे पहले मिट्टी से तीनों की परतिमा बनाएं और भगवान गनेश को तिलक करके धूरबा अरपित करें इसके बाद भगवान शिब को फूल वेल पत्र और शमी पत्री अरपित करें और माता पार्वती को श्रिंगार का समान अरपित करें तीनों देवताओं को बस्त अर्पित करने के बाद हरी ताली का तीज ब्रतकता सुने और पढ़ें इसके बाद श्री गनेश की आरती करें और भगवान शिप्ट और माता पार्वती की आरती उतारने के बाद भोग लगाएं इश्वर आप सबों का कल्यान करें